हेलो बच्चों, जैसा कि मैम ने आपको पिछले क्लास में भाषा समझाया, आज मैम उसके अभ्यास कार्य कराएँगे। आपकी हिंदी व्याकरण की बुक का भाषा का अभ्यास कार्य। पहला प्रश्न है, सही उत्तर पहचान कर गोले में रंग भरो। हम अपनी बात दूसरों तक पहुंचाते हैं कैसे? बोलकर। हम सुन, बोलकर, सुनकर, देखकर या हंसकर? क्या आएगा? बोलकर। हम दूसरों की बात समझते हैं हंसकर, देखकर, सुनकर या रोकर? सुनकर। ठीक है। भाषा का मुख्य रूप है चार, दो, छः या पाँच? दो। हमारे देश की राष्ट्रभाषा है अंग्रेजी, रूसी, हिंदी या बंगला? हिंदी। ओके, अब खाली स्थान भरो। अध्यापिका डैश पढ़ा रही है, लिखकर या उड़कर? अध्यापिका कैसे पढ़ाएँगे आपको मैम? लिखकर। तो क्या आएगा? लिखकर। डैश एक विदेशी भाषा है, हिंदी या जापानी? जापानी। हिंदी तो हमारी राष्ट्रभाषा है। ओके, वेट बेटा, जैसा कि हम खालिस्तान कर रहे थे, थर्ड है, निकिता डैश बातें करना पसंद करती है, बोलकर कि लिखकर? बोलकर। पत्र लिखना भाषा का डैश रूप है। पत्र लिखना भाषा का कौन सा रूप है? मैम ने बताया था, लिखित कि मौखिक? लिखित। कविता सुनाना भाषा का डैश रूप है, लिखित कि मौखिक? मौखिक। अब नेक्स्ट है, भारत और विदेशों से में बोली जाने वाली भाषाओं का मिलान कीजिए। अंग्रेजी भाषा विदेशी, फ्रेंच भाषा विदेशी, हिंदी भाषा भारत की, जापानी भाषा विदेश, पंजाबी भाषा भारत, मराठी भाषा भारत, जर्मन विदेश, बंगला भारत। फिर से देखो, अंग्रेजी भाषा विदेश में बोली जाती है, फ्रेंच विदेश में, हिंदी भारत में, जापानी विदेश, पंजाबी भारत, मराठी भारत, जर्मन विदेश और बंगला भारत। अब नेक्स्ट है, नीचे दिए गए चित्रों को देखकर उसकी भाषा के रूप लिखो। देखो, टीचर लिखकर पढ़ा रहा है तो लिखित रूप, सॉरी बोल कर पढ़ा रहा है बेटा, क्योंकि लिख तो चुका वो, अब आप वो समझा रहा है, तो ये है मौखिक रूप। अखबार पढ़ना लिखित रूप, देखो प्रिंसिपल सर कुछ लिख रहे हैं तो लिखित रूप, बोलकर सब्ज़ी ले रहे हैं वो तो मौखिक रूप। ओके बेटा, फिर से देखो। मौखिक।